नमस्कार, मैं हूं अनिल लोढ़ा और A1TV पर सभी दर्शकों का स्वागत है इस खास कार्यक्रम में। आज हम खास बातचीत करने जा रहे हैं अखिल भारतीय congress कमेटी के महासचिव और Rajasthan के प्रभारी अविनाश पांडे जी से, जिन्होंने हाल ही में प्रभारी के रूप में अपने तीन साल पूरे किए हैं और जिनके कार्यकाल में Rajasthan में भाजपा से सत्ता छीनकर congress सरकार में काबिज हुई है। अविनाश पांडे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है A1TV पर। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी।
आपसे बड़े लंबे समय बाद बात हो रही, चुनाव में बात हुई थी विधानसभा में, इसी स्टूडियो में आज हम बात कर पा रहे हैं।
जी,
और संयोग की बात है कि आज वो दिन है जब देश के प्रधानमंत्री उस वक्त के बहुत बड़े युवाओं के हृदय सम्राट राजीव गांधी जी का बलिदान हुआ था, उनकी पुण्यतिथि आज। सबसे पहले मैं उन्हें याद करना चाहता हूं आपसे बातचीत के मौके पर, क्योंकि रीजनल मीडिया में बहुत कम मौके होते हैं जब देश के प्रधानमंत्री से कोई पत्रकार की मुलाकात हो पाए। मुझसे दो बार उनकी ऐसे मुलाकात हुई और उनकी स्मृतियां अभी भी मेरे मानस पटल पर हैं।
सौभाग्यशाली हैं आप।
तो आप किस तरह आज उन्हें याद करना चाहेंगे राजीव गांधी जी को?
देखिए, रा, राजीव गांधी जी का राजनीति में उनका पदार्पण ही हम लोगों के लिए एक वरदान था और आज उस समय की युवा पीढ़ी में मुझ जैसे ऐसे हजारों और लाखों ऐसे युवा शक्ति से जुड़ने वाले जो साथी हैं, उनको उनने पूरे देश में कार्यकर्ता कार्य करने के लिए प्रेरित किया और एक ही बहुत ही दूरगामी और देश के सबसे नौजवान प्रधानमंत्री के रूप में देश ने उनको स्वीकार किया और उनने आने वाली बीसवीं सदी का जो सपना पूरे देश को बतलाया, युवा पीढ़ी को बतलाया, उसे साक्षात करने में उनने कोई कसर नहीं छोड़ी।
उनने कोई कसर नहीं छोड़ी। और आज के इस अवसर पर माननीय राजीव गांधी जी को हम अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं, उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं।
लेकिन जो प्रेरणा उनने दी थी देश को इक्कीसवीं शताब्दी में एक युवा भारत को विश्व में की एक शक्ति बनाने का जो सपना और जो राह उनने दिखाई।
उनने दिखाई थी। आज उसी सिद्धांतों को लेकर हम सब लोगों का छोटा मोटा प्रयत्न है कि राजनीति के माध्यम से, congress की इस विचारधारा के माध्यम से और congress के उन मूल्यों को लेकर हम देश को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाएं।
क्या आपको लगता है कि राजीव गांधी जी के छोटे से कार्यकाल का भी जो राजनीतिक मूल्यांकन किया जाना चाहिए इतिहासकारों द्वारा और राजनीतिक विश्लेषकों द्वारा, क्या वह उनके साथ न्याय किया गया? उनका राजनीतिक विश्लेषण और उनके कार्यकाल का मूल्यांकन सही तरीके से किया गया है देश में?
देखिए, निश्चित रूप से देश में जो जिस प्रकार की दूरसंचार की क्रांति से लेकर और आईटी की क्रांति उन्होंने इस देश की जनता को और युवा पीढ़ी को जो दिया, मैं समझता हूँ कि इसके लिए कोई किसी के सर्टिफिकेट या किसी के सत्यापन की आवश्यकता नहीं है। आज विश्व में हिंदुस्तान के नौजवान साथी पूरे दुनिया में जाकर जिस प्रकार से आईटी सेक्टर में और दूरसंचार में क्रांति ला रहे हैं, ये उनकी देन है जो पूरा विश्व और विशेष रूप से हिंदुस्तान इसको कभी नहीं भुला सकता। तो मैं समझता हूँ कि इसी प्रकार के अनेक सपने एक स्वच्छ भारत के, एक अच्छी स्वच्छ राजनीति के और मानवता का चेहरा लेकर देश में एक अच्छी सरकार स्थापन करने का जी जो जो एक मिसाल उनने देश के सामने रखी और किसी भी दबाव में ना आते हुए सत्य के आधार पर आगे बढ़ने का जो उन्हें खामियाजा देना पड़ा, देशवासियों के लिए एक बहुत बड़ी कुर्बानी, अपने प्राणों की कुर्बानी देकर उनने देश की एकता, अखंडता और और राष्ट्रवाद को मजबूत किया है।
जी। जी।
और उसी मजबूती के आधार पर हमारा आज का लोकतंत्र, इसी प्रकार के जो नेता जिन्होंने देश की आज़ादी से लेकर आज तक अपने मूल्यों के लिए और देश के लिए अपनी, अपना आत्म बलिदान दिया है, ये हम सब लोगों को संस्मरण करते हुए और मजबूती से आगे बढ़ना है ताकि उनका ये बलिदान व्यर्थ ना जाए।
मैं समझता हूँ आज आपसे ये लाइव इंटरव्यू हो पा रहा है, आज सैकड़ों मील दूर होते हुए भी, और हमारे दर्शक इसको लाइव देख पा रहे हैं।
जी।
ये सब उस ऑपरेशन सी डॉट और साइंटिफिक मिशन की देन है जो राजीव गांधी ने चलाया था।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से अनिल जी, ये आ, मैं बिल्कुल उनको सत शत प्रणाम करता हूँ कि आज के इस मौके पर और जो टेक्नोलॉजी को उनने हिंदुस्तान में उस समय भी लोग इसके विरोध में और उनके इस कार्य इस योजना के विरोध में हमारे विपक्षी जो उस समय छीटाकशी किया करते थे, आज उनको भी मानना होगा कि ये उनकी दूरदृष्टि थी जिसके चलते हुए आज हम इतने हजारों मील दूर बैठकर भी और लोगों के संपर्क में हैं, लोगों से बात कर पा रहे हैं।
जी, लेकिन ये जो पार्टी आपके प्रतिपक्ष में है और इस वक्त केंद्र में सत्ता में है, वो चुनाव लड़ते समय भी बार बार ये बुलंदी के साथ कहती है कि सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, सत्तर साल में देश का कोई विकास नहीं हुआ। आपकी पार्टी जवाब में उन सब बातों को क्या गिना पाती है उस तरह जिस तरह की इंदिरा गांधी के जमाने की या राजीव गांधी के जमाने की उपलब्धियों की बात हम कहें, तो जवाब में आप लोग उनको दे पाते हो, ये बातें गिना पाते हो?
अनिल जी, मैं इस चीज को दूसरे तरीके से रखना चाहूंगा और मैं उसका संस्मरण रखते हुए एक चीज निश्चित रूप से कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार से आज आप देख रहे हैं कि जिस प्रकार से आज माननीय प्रधानमंत्री जी देश को स्वावलंबी और आत्मनिर्भर बनाने की जो बात कर रहे हैं, मैं प्रश्न करना चाहता हूँ हमारे उन सभी बुद्धिजीवियों से जो ये <clears throat> सत्तर साल में congress ने क्या किया उस प्रश्न का उत्तर कि मैं पूछना चाहता हूँ कि देश में सबसे पहली जब हमने राहुल राजीव गांधी जी के दूरसंचार क्रांति की बात हमने की, लेकिन देश की संवैधानिक संस्थाओं के स्थापन से लेकर उनको सही मायने में लोक तक लोकार्पण करने तक लेकर से लेकर आज तक संविधान की रक्षा करते हुए और हमारे बड़े-बड़े जितने भी आईआईटी इंस्टीट्यूट्स हैं, हमारे मेडिकल साइंस है, हमारे रिसर्च सेंटर्स हैं, हमारे इतने आ, आ, हर क्षेत्र में आ, हमने आ, जो जो उस समय का नारा माननीय हमारे स्वर्गीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था पंचवर्षीय योजना के माध्यम से, और जो उपलब्धियाँ हुई हैं जहाँ पर कि विश्व में हिंदुस्तान एक सबसे एक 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 शक्तिशाली देश के रूप में उभरा है, तो इसके लिए हाथ कंगन को आरसी की आवश्यकता नहीं है।
जी,
और congress की उपलब्धियाँ अगर मैं गिनाने जाऊँ तो पिछले अगर देखें तो हम जो इतिहास congress का रहा है और उस इतिहास को अगर हम बीच में रखें और उसके चलते हुए देखें तो इन 133 साल के, 134 साल के इस देश की आज़ादी के, इस देश में congress की स्थापना के बाद में congress की उपलब्धियाँ जो हैं, लोगों को उसका अध्ययन करने की आवश्यकता है, उसे फिर से स्मरण करने की आवश्यकता है और लोग उसका फल हमारे उन दूर दूर दूरदृष्टि दूरगामी जो हमारे विजनरी नेता थे, जिन्होंने इस देश का नेतृत्व किया अलग अलग क्षेत्र में, हमारे साइंटिस्ट, हमारे डॉक्टर्स, हमारे इंजीनियर्स, हमारे राजनेता और congress के मार्गदर्शन में जो देश ने अपनी ख्याति और अपना स्थान प्राप्त किया है, ये हम सब लोगों के लिए स्वाभिमान की बात है। और राजनीतिक रूप से इस प्रकार का कटाक्ष करना या इस प्रकार के लोगों को बहकाना और लोगों को गलत भ्रांतियाँ उत्पन्न करना, ये उनका एक राजनीतिक मूव है जिसको जिसका हम निषेध करते हैं।
इस वक्त congress का नेतृत्व वैसे सोनिया गांधी जी के हाथ में, लेकिन जो नई पीढ़ी है, राहुल जी और प्रियंका जी, दोनों ही राजीव गांधी जी के पुत्र और पुत्री हैं। क्या आपको लगता है कि जैसा नेतृत्व इंदिरा गांधी जी ने, राहुल गांधी जी ने दिया था, राजीव गांधी जी क्षमा करें, ये दोनों देश को वैसा नेतृत्व दे पाएँगे और congress देशवासियों को ये भरोसा दे पाएगी कि वैसा ही नेता देश को मिलेगा जैसे वो दोनों बड़े नेता थे?
अनिल जी, मैं इसको आपने जो प्रश्न किया ये इस पे इस, इस प्रकार की कोई भ्रांति या किसी प्रकार का निसंकोच मैं कह सकता हूं कि वर्तमान में माननीय सोनिया गांधी जी और आदरणीय राहुल गांधी जी के नेतृत्व में congress सुदृढ़ है और जो मूल्य, जो मार्गदर्शन, जो दिशा हमारे पूर्वजों ने हमें बतलाई है देश सेवा के लिए, देश प्रेम के लिए, आज भी आप देखेंगे कि congress और congress के कार्यकर्ता अभी भी पूरे विश्वास के साथ में, आत्मविश्वास के साथ में उसी कार्य में लगे हुए हैं। सत्ता का आना और जाना ये लगा रहता है और ये congress ने इससे पहले भी काफी ऊंचाइयां और हमने अपनी नीचाइयां भी देखी है, लेकिन congress की यही तारीफ है क्योंकि क्योंकि हम कभी अपने मूल्यों से, अपने आदर्शों से कभी हटे नहीं और यही वो कारण है कि congress के आज का नेतृत्व पूरे सुदृढ़ता के साथ में, पूरे आत्मविश्वास के साथ में नेतृत्व कर रहा है और हमको उसका गर्व।